Hello everyone, welcome to new video. आज की इस वीडियो में हम लोग घातांक का नियम सीखेंगे। तो देखिए, घातांक के कई सारे नियम हैं, उनमें से मैं आज आपको दो जो है महत्वपूर्ण नियम सिखा रहा हूं, जिनको अगर अगर हम घातांक के सवाल बेसिक से पढ़ना चाहते हैं तो इन नियमों को जब हम जानते रहेंगे तभी हम सवालों को क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे। वैसे ये किताबों में अधिकतर नहीं मिलता है, कुछ ही किताबों में जो अच्छी किताबें हैं उनमें दिया रहता है, वरना वो डायरेक्ट शुरू कर देता है जो घातांक के अन्य नियम हैं। बातें समझ में आ रही हैं? तो ऐसे नियमों को कॉपी पे नोट कर लीजिएगा, ध्यान से समझिएगा, तभी आप ऐसे सवालों को लगा पाएंगे। आज मैं आपको नियम समझाने के लिए मात्र एक सवाल लिखा हुआ हूँ। जब मैं घातांक के कल के वीडियो में पार्ट थ्री जब घातांक आएगा उसमें जब मैं सवालों को समझाऊंगा तब आप उन सवालों में ऐसे जब नियम दिख जाएंगे और आप नहीं समझे रहोगे तो उन सवालों को आप नहीं लगा पाओगे। तो आज का क्या नियम है, यदि किसी भी संख्या का पावर क्या हो, शून्य हो, तो उसका नियम क्या है। दूसरा नियम अभी मैं आपको बताता हूँ। पहला नियम यहाँ पर देखिए लिखा है, यदि किसी संख्या का पावर क्या हो, शून्य हो, तो वो संख्या क्या होती है, उसमें क्या परिवर्तन आता है, जरा चीज़ को समझना। जब अन्य सवाल आप लगाओगे, अगर सवाल के कोई भी संख्या उसके ऊपर शून्य लगा रहेगा और आपको पता नहीं होगा तो आप नहीं कर पाओगे। जरा चीज़ को समझो, जैसे यहाँ पर मैं पाँच लिख दूं और पाँच के ऊपर मैं शून्य लिख दूं, यानी पाँच का पावर कितना है, शून्य है, पाँच की घात कितना है, शून्य है, तो इसका मान हमेशा क्या होगा, एक होगा। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखो, यदि किसी भी संख्या का पावर शून्य है तो उसका मान एक होगा। जैसे यहाँ पर मैं बारह लिख दूं और बारह की पावर में शून्य लिख दूं तो इसका मान क्या होगा, एक होगा। बातें समझ में आई? आप कुछ भी लिख सकते हो। जैसे यहाँ पर मैं तीन लिख दूं, ये एग्जाम्पल की तरह समझा रहा हूँ। मान लो तीन बटे, यहाँ पर तीन बटे मैं दो लिख देता हूँ और इन दोनों का पावर क्या हो, शून्य हो, तो इसका भी मान क्या होगा, एक ही होगा। अब अच्छे से आपको समझ में आ गया, कोई भी समस्या आपको नहीं हुई होगी इस चीज़ को समझने में। अब जरा इसी पे आधारित मैं आपको एक छोटा सा सवाल बताता हूँ। ये छोटा सा सवाल ही रहेगा क्योंकि इस पर आधारित मैं बता रहा हूँ, लेकिन जब घातांक के अन्य नियमों के साथ ये वाला भी नियम शामिल रहेगा तो वो सवाल क्या होते हैं, बड़े होते हैं। इसीलिए मैं बेसिक से बता रहा हूँ, अगर ध्यान से पढ़े रहोगे, समझे रहोगे तो मज़ा आएगा पार्ट थ्री पार्ट फोर को समझने में। अब जरा सवाल को देखो, ये सवाल कह रहा है कि तीन का पावर शून्य, तो तीन का पावर शून्य अगर कहीं पे लिखा है तो आपको पता चल जाएगा कि उसका मान क्या होगा, एक होगा। तो तीन का पावर शून्य की जहाँ पर हम लोग एक लिखेंगे, प्लस लगाओ, पाँच का पावर दो का मतलब, पाँच का पावर दो का मतलब होता है फाइव इंटू फाइव, पाँच को दो बार लिखना है तो पाँच गुणे पाँच करोगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो पाँच का पावर दो का मतलब कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। इंटू यहाँ पर बारह का पावर शून्य, बारह का पावर शून्य का मतलब कितना होगा, एक होगा। किसी भी संख्या का पावर यदि शून्य है तो उसका मान एक होगा। अब हम क्या करेंगे, इनको सॉल्व कर लेंगे। वन है तो वन लिखेंगे पच्चीस का गुणा एक में करेंगे पच्चीस एक के पच्चीस होगा और पच्चीस में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा छब्बीस, यानी इस प्रश्न का उत्तर कितना आएगा ट्वेंटी सिक्स। तो अब ही आपको एक नियम काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट नियम है, जिनको नहीं पता है वो सवाल को नहीं लगा पाएंगे, गलत कर देंगे। चलिए अब मैं आपको अगला नियम बताता हूँ। अगले नियम को भी आप कॉपी पे नोट करना। अभी जितने घातांक के नियम आगे आएंगे वो और मस्त रहेंगे, उनको समझना है तो इन नियमों को समझते हुए चलेंगे तभी वो अच्छे से समझ में आएंगे। बातें समझ में आ गई? चलिए अब यहाँ पर लिखा है यदि किसी संख्या का पावर माइनस हो तो क्या होगा। मान लो जैसे यहाँ पर मैं तीन लिख देता हूँ, तीन का पावर माइनस दो मैं लिख दूँ तो इसका मान क्या होगा। जरा चीज़ को समझो, यदि किसी भी संख्या का पावर माइनस में रहेगा तो आपको करना क्या है, जैसे तीन का पावर माइनस दो और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ तीन बटे दो, अब इस दोनों का पावर क्या लिख देता हूँ माइनस दो। जरा चीज़ को समझो, यदि इस तरह से संख्या हो, अकेली संख्या हो और उसके ऊपर पावर लगा हो माइनस में, कुछ भी हो सकता है, पावर माइनस दो हो सकता है, पावर माइनस चार हो सकता है, पावर माइनस पच्चीस हो सकता है। अब समझ गए। अब आपको करना क्या है, जैसे देखो तीन है, इसके नीचे कुछ भी नहीं था, आप बटे एक समझना। अब आगे देखिए अगला स्टेप क्या है, एक को आपको क्या लिख देना है, ऊपर लिख देना है और ये जो तीन है उसे नीचे लिख देना। अब तीन का पावर जो माइनस दो था, अब तीन का पावर आप इस तरह से दो लिख देना। बातें समझ में आ गई? यानी तीन का जो तीन का पावर माइनस दो है उसे हम एक बटे तीन का पावर दो लिख देंगे और इसका मान कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर देखिए एक है तो एक लिखना, अब तीन का पावर दो का मतलब तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, एक बटे नौ इसका क्या आएगा, उत्तर आएगा। मान लो कोई सा कोई चीज इस तरह से, जैसे पाँच का पावर माइनस यहाँ पर मैं कितना लिख दूं, तीन लिख दूं, तो इसे आप क्या लिख सकते हो। अभी मैंने ये तो आपको समझाने के लिए लिखा था, बटे में एक कर देना। अब आप हमेशा डायरेक्ट इस तरह से ऊपर एक लिखना अगर नीचे कोई भी संख्या ना हो, और नीचे आप क्या लिख लेना, पाँच लिख लेना। अब पाँच का पावर जो माइनस थ्री था, अब पाँच का पावर कितना हो जाएगा, थ्री। एक बटे पाँच का पावर थ्री इसका क्या होगा, आंसर होगा। अगर इसे आप सॉल्व करना चाहोगे तो एक बटे कितना हो जाएगा, पाँच का पावर थ्री का मतलब five into five into five हो जाएगा। पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस पंचे कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस। एक बटे एक सौ पच्चीस भी इसका क्या होगा, उत्तर होगा। लेकिन अगर इस तरह का प्रश्न आपके सामने आए, जैसे दो तीन बटे दो और पूरे का पावर क्या हो, माइनस दो है। जैसे मैं एक उदाहरण और समझाता हूँ, जरा चीज़ को समझो। जैसे यहाँ पर मैं तीन बटे दो लिख दूँ और यहाँ पर तीन का पावर टू लिख दूँ और टू का पावर टू लिख दूँ, बातें समझ में आई कि नहीं। तीन का भी पावर टू है और टू का भी पावर टू है, तो इसी सवाल को आप कुछ इस तरह से भी लिख सकते हो। जैसे देखो तीन बटे दो था, तीन बटे इस तरह से दो लिखो। अब इसका भी पावर टू था, इसका भी पावर टू था, तो आप इस तरह से ब्रैकेट लगाकर पूरे का पावर टू इस तरह से कर सकते हो।
यही सेम चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। बातें समझ में आपको मैं हर एक स्टेप समझा रहा हूँ जिससे आप कुछ बेसिक चीज़ें जो आप नहीं जानते उससे भी आप जानने लग जाओ। यहाँ पर आपको करना क्या है, जब भी ऐसा सवाल आएगा तो ये जो दो है इसको आप ऊपर इस तरह से लिख देना और जो तीन है उसे आप नीचे लिख देना। अब ये जो पावर माइनस दो था, अब पूरे का पावर क्या कर देना, इस तरह से दो लिख देना। अब बातें आपको समझ में आ गई कि ऐसे सवाल यदि रहेंगे तो हमें किस तरह से लगाना पड़ेगा। अब इसी पे आधारित आपको सवाल दिए रहेंगे बड़े-बड़े, लेकिन जब आप इसी स्टेप को नहीं जानते रहोगे तो वो बड़े सवाल कैसे सॉल्व कर पाओगे। तो अब आप सीख गए हो, अभी जब मैं कल परसों सवाल आपको बताऊंगा अगले वीडियो में, तब आप उसे समझ पाओगे, उसे सीख पाओगे। वरना यही चीज़ नहीं आता होता तो कैसे आप सवालों को लगा पाते। अब जैसे यहाँ पर एक छोटा सा सवाल लिखा हुआ है, इस सवाल को जरा समझो। सवाल कह क्या रहा है, सवाल कह रहा है कि टू का पावर माइनस दो है, तो टू का पावर माइनस दो है तो मैं क्या बताया था, हमेशा इस तरह से जब अकेली संख्या हो तो ऊपर एक लिख देना, नीचे आप दो लिख देना। इसका पावर माइनस दो था तो टू का पावर आप इसे टू लिख सकते हो। इंटू कितना आप लिखोगे, फाइव लिखना। इंटू यहाँ पर तीन का पावर टू का मतलब तीन त्रिक का कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अब यहाँ पर वन अपान टू का पावर कितना है, टू है, तो वन अपान टू का पावर टू का मतलब कितना हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा, एक बटे चार हो गया। गुणे यहाँ पर कितना पाँच, गुणे यहाँ पर कितना है नौ है। अब अंश का अंश के साथ गुणा कर दो, नौ पचे कितना हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस का गुणा एक के साथ करोगे तो पैंतालीस ही होगा। बटे में कितना है चार है, तो बटे में चार लिखो। अब ये तो या तो आप पैंतालीस में चार से भाग दे दो, वो भी उत्तर आएगा जितना आएगा, या पैंतालीस बटे चार भी लिखकर इस तरह से छोड़ सकते हो। बातें समझ में गई। तो मैंने आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से दो नियम जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो आप मैंने आपको बताया है। तो भिन्न वाला कैसे बदलता है, अगर कोई संख्या भिन्न में है उसका पावर माइनस में है तो कैसे बदला जाएगा। नॉर्मल संख्या लिखी है इस तरह से, इसको भी मैंने बताया, तो काफ़ी अच्छे तरीके से आपको समझ में आया होगा। आशा करता हूँ मेरे द्वारा बताया गया हर एक तरीका आपको समझ में आया होगा। जिस भी बालक को एक बार में चीज़ें ना समझ में आया करें वो वीडियो को दो बार देख लिया करो और थोड़ा ध्यान से देखोगे तो ज़रूर समझ में आएगा। ऐसी कोई भी चीज़ मैं नहीं छोड़ता कि ऐसी कोई चीज़ छोड़ दूं जिसे आप ना समझ सको। हर एक चीज़ जो नहीं जानते हो वो भी बेसिक बता देता हूं आपको। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी अन्य जानकारी के साथ। Thanks for watching, I love you.